हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Star Line coaching centre में। आज जो है हम लोग loktantra का pahla chapter देखेंगे, loktantra में satta ki sajhedari। loktantra में satta ki sajhedari का आज हम लोग टोटल objective देखेंगे। तो चलिए पहले आप लोग जो भी प्यारे बच्चे जुड़ चुके हैं वीडियो को पहले लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों मित्रों के पास शेयर कर दीजिए। आपके पास जितने भी ग्रुप होगा आप सभी में आप एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिए। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। चलिए वीडियो को शुरू किया जाए। पहला में है कि बांग्लादेश कब स्वतंत्र हुआ था? उन्नीस सौ उनहत्तर में, उन्नीस सौ सत्तर में, उन्नीस सौ इकहत्तर में या उन्नीस सौ बहत्तर में? तब बांग्लादेश जो स्वतंत्र हुआ था उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में स्वतंत्र हुआ था। आगे बढ़ते हैं दूसरा क्वेश्चन की ओर। आप लोग पहले जो भी प्यारे बच्चे नहीं शेयर किए हैं एक बार आप लोग वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिए अपने दोस्तों मित्रों के पास, और जो नए विद्यार्थी इस चैनल पे वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए दूसरा क्वेश्चन में है कि लोक पंद्रहवीं लोकसभा में महिलाओं की कितनी भागीदारी थी? दस पॉइंट छियासी प्रतिशत, बारह पॉइंट बीस प्रतिशत, तेरह प्रतिशत या चौबीस प्रतिशत। तब पंद्रहवीं लोकसभा में महिलाओं की भागीदारी दस पॉइंट छियासी प्रतिशत थी। आगे बढ़ते हैं तीन नंबर की ओर। तीन नंबर में है भारत में कहाँ औरतों के लिए एक आरक्षण की व्यवस्था है? लोकसभा में, विधानसभा में, मंत्रिमंडल में या पंचायती राज संस्थाएं में? तब भारत में कहाँ औरतों के लिए आरक्षण की व्यवस्था है? तो आरक्षण की जो व्यवस्था है वह विधानसभा में है आरक्षण की व्यवस्था। आगे बढ़ते हैं चार नंबर की ओर। चार नंबर में है कि सांप्रदायिकता दायिक राजनीतिक आधारित होती है, धर्म पर, जाति पर, क्षेत्र पर या कोई नहीं। तो सांप्रदायिकता जो राजनीतिक आधारित होती है वह धर्म पर आधारित होती है। सांप्रदायिकता दो धर्मों के बीच होता है तो वो धर्म पर आधारित होती है। पाँच नंबर में आइए। पाँच नंबर में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? सात मार्च को, आठ मार्च को, नौ मार्च को, दस मार्च को। तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो है वो आठ मार्च को मनाया जाता है। जो भी प्यारे बच्चे जुड़े हुए वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों के पास शेयर जरूर कर दीजिए।
छः नंबर में है कि वर्तमान में नेपाल में शासन प्रणाली कैसा है? लोकतंत्र है, राजतंत्र है, सैनिक तंत्र है या इनमें से कोई नहीं? तो जो वर्तमान में नेपाल की शासन प्रणाली है वो कैसा है? लोकतंत्र है। सात नंबर में आई सात नंबर में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 में देश के सभी नागरिकों का कौन सा मूल अधिकार दिया गया है? स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है या समानता का अधिकार दिया गया है, संवैधानिक उपचार का अधिकार या इनमें से कोई नहीं? तो अनुच्छेद 19 में जो है स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है सभी नागरिकों को। आगे बढ़ते हैं आठ नंबर में। आठ नंबर में है कि निम्नलिखित में व्यक्तियों में लोक कौन लोकतंत्र के रंगभेद के विरोधी नहीं थे? King Martin Luther, Mahatma Gandhi या ओलंपिक धावक टोमी स्मिथ एवं जॉन कॉल्स या जेड गुडी। तो लोकतंत्र के रंग विरोधी जो नहीं थे वह जो है जेड गुडी थी। कौन थे? जेड गुडी। जो भी प्यारे बच्चे जुड़े हुए हैं लाइव सेक्शन में जरूर आंसर दे। जो बाद में प्यारे बच्चे वीडियो देखते हैं वो कमेंट में आप लोग जवाब देते जाइए। चलिए दस नौ नंबर की ओर बढ़ते हैं। नौ नंबर में है कि सांप्रदायिक राजनीति किस पर आधारित है? एक धर्म दूसरे धर्म दूसरे धर्म से श्रेष्ठ या फिर विभिन्न धर्मों के लोग समान नागरिकों के रूप में खुशी के साथ रहते हैं या फिर एक धर्म दूसरे से अनुयायी समुदाय बनाते हैं या फिर है एक धार्मिक समूह का प्रभुत्व बाकी धर्मों के कार्य करने में शासन की शक्ति का प्रयोग नहीं किया जा सकता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, एक धर्म दूसरे धर्म से श्रेष्ठ है। दस नंबर में आइए। दस नंबर में है जब हम लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो हमारा अभिप्राय क्या होता है? स्त्री और पुरुष के बीच जैविक अंतर, समाज द्वारा स्त्रियों और पुरुषों की दी गई असमान भूमिकाएँ, या लोकतांत्रिक व्यवस्था में महिलाओं को मतदान के अधिकार ना मिलना, या बालक और बालिकाओं की संख्या का अनुपात। तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये नंबर स्त्री और पुरुषों के बीच जैविक अंतर होता है। आगे बढ़ते हैं ग्यारह नंबर की ओर। ग्यारह में है सत्ता में साझेदारी का सही सही है क्योंकि यह विविध विविधता को अपने समेट लेती है, देश में एकता का कमजोर कर देती है, फैसले लेने में देर करती है, विभिन्न समुदाय के बीच टकराव कम करती है।
तो इसका राइट जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा, स, या विविध विविधता को अपने में समेट लेती है। आगे बढ़ते हैं बारह नंबर के। बारह में है कि भारतीय संविधान के बारे में इनमें से कौन सा कथन सही है? यह धर्म के आधार पर भी भेदभाव की मा, मान नहीं करता है, यह एक धर्म को राजकीय धर्म बनाता है, यह सी नंबर में है सभी लोगों को कोई भी धर्म को मानने का आज़ादी देता है, और डी में है कि किसी धार्मिक समुदाय में भी सभी नागरिकों का बराबरी अधिकार देता है। तो इसका हो जाएगा सभी लोगों को कोई भी धर्म मानने का आज़ादी देता है। तेरह नंबर में आइए, तेरह नंबर में है इंडिका पुस्तक के लेखक कौन है? इंडिका पुस्तक के लेखक कौन है? मेगास्थनीज है, कमल किशोर है, एम एम सिंह है, या इनमें से कोई नहीं। आप लोग आंसर दीजिए तो लाइव सेक्शन में आंसर आप लोग जरूर देते चलिए। चलिए इसका जो आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? मेगास्थनीज। चौदह नंबर में आइए, चौदह नंबर में है सामाजिक विभाजन को संभालने के संदर्भ में इनमें से कौन सा बयान बयान लोकतांत्रिक व्यवस्था पर लागू नहीं होता है? लोकतंत्र एवं राजनीतिक राजनीतिक प्रतिद्वंद्विता के चलते सामाजिक विभाजन की छाया राजनीति पर भी पड़ती है। या दूसरा में है बी में है लोकतंत्र को विविध समुदायों में शांतिपूर्वक ढंग को अपनी शिकायत जाहिर करना संभव है। या सी में है लोकतंत्र सामाजिक विभाजन को हल करने में सबसे अच्छा तरीका है। और डी में है लोकतंत्र सामाजिक विभाजन के आधार पर समाज को विखंडित की ओर ले जा सकता है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा लोकतंत्र सामाजिक को विभाजन को विखंडित की ओर ले जाता है। आगे बढ़ते हैं पंद्रह नंबर में। पंद्रह नंबर में बिहार की साक्षरता दर कितना है? चालीस प्रतिशत, सैंतालीस प्रतिशत, उनचास प्रतिशत या फिर पचास प्रतिशत। तो बिहार की जो साक्षरता दर है वह जो है सैंतालीस प्रतिशत है। सोलह में आइए, सोलह में 2001 की जनसंख्या के अनुसार भारत में साक्षर महिलाओं का प्रतिशत है।
चौवन पॉइंट सोलह प्रतिशत, एक पॉइंट छः प्रतिशत, पचहत्तर पॉइंट आठ पाँच प्रतिशत, पैंसठ पॉइंट तीन आठ प्रतिशत या संतावन तीन तिरपन पॉइंट सात जीरो प्रतिशत। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तिरपन पॉइंट सात जीरो प्रतिशत हो जाएगा। श्रीलंका में बहुसंख्यक की भाषा क्या थी? श्रीलंका में बहुसंख्यक समुदाय की भाषा क्या थी? सिंहली थी, तमिल थी, हिंदी थी या फ्रेंच थी? तो जो श्रीलंका में बहुसंख्यक की भाषा थी वह क्या थी? सिंहली थी। आगे बढ़ते हैं सत्रह अठारह में। अठारह में है कि भारत का वित्तीय राजधानी कौन है? पटना, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई। तो भारत का वित्तीय राजधानी जो कौन है? मुंबई है। उन्नीस में आइए। उन्नीस में है कि श्रीलंका की आबादी में तमिलनाडु तमिलों की संख्या है चौहत्तर प्रतिशत, अठारह प्रतिशत, तेरह प्रतिशत या अट्ठाईस प्रतिशत। तो श्रीलंका में आबादियों में तमिलों की संख्या जो है वह कितनी है? अठारह प्रतिशत है। आगे बढ़ते हैं बीस नंबर की ओर। बीस में है कि पंद्रहवीं लोकसभा में महिलाओं के सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? पच्चीस, पैंतीस, उनसठ या पैंसठ। जो पंद्रहवीं लोकसभा हुआ था उसमें महिलाओं की जो संख्या थी वह कितना थी? उनसठ थी। आगे बढ़ते हैं इक्कीस नंबर। इक्कीस नंबर में है अमेरिका में अश्वेत शक्ति आंदोलन उग्र रूप से कब उभरा? उन्नीस सौ पचास में, उन्नीस सौ सत्तर में, उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ छियासठ में। तो अमेरिका में अश्वेत शक्ति आंदोलन उग्र रूप से कब उभरा था? तो उन्नीस सौ छियासठ में उभरा था। आगे बढ़ते हैं बाईस नंबर में। बाईस में है डरबन में नस्ल भेद विरोधी सम्मेलन हुआ था 1980 में, 1990 में, 2001 में, 2009 में। तो डरबन में नस्ल भेद विरोधियों सम्मेलन जो हुआ था वो 2001 ईस्वी में हुआ था। आगे बढ़ते हैं तेईस नंबर की ओर। तेईस में है कि बेल्जियम में, बेल्जियम के किस शहर में स्कूलों में फ्रेंच बोलने पर रोक लगा दिया गया था? मर्चटेम में या फिर ब्रूसेस ब्रुसेल्स में या वेलोनिया में या मोन्स में। तो इस जो लगाया गया था वो ए नंबर हो जाएगा। मर मर्चटेम में लगाया गया था जो फ्रेंच बोलने पर रोक लगा दी गई थी। पच्चीस नंबर में है। चौबीस नंबर, चौबीस नंबर में है कि भारत में वर्तमान में कितनी प्रतिशत महिलाओं की संसद का प्रतिनिधित्व प्राप्त है? बीस पॉइंट दो प्रतिशत को या दस पॉइंट आठ छः प्रतिशत या उन्नीस पॉइंट जी छः प्रतिशत या फिर ग्यारह पॉइंट सात प्रतिशत है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दस पॉइंट आठ छः प्रतिशत। बाईस नंबर में है श्रीलंका तमिल के मुख्य रूप से है। श्रीलंका जो है तमिल के मुख्य रूप से रहते हैं उत्तरी पूर्वी प्रांतों में, पश्चिमी दक्षिणी प्रांतों में, पश्चिमी उत्तर प्रांतों में या दक्षिणी पूर्वी प्रांतों में। तो यह जो है उत्तरी पूर्वी प्रांतों में है। आगे बढ़ते हैं छब्बीस नंबर की। छब्बीस नंबर में है कि इनमें किस संस्था में महिलाओं का पचास प्रतिशत आरक्षण प्रदान है? लोकसभा में, स्थानीय पंचायती राज संस्था में, विधानसभा में या राज्यसभा में? तो पचास प्रतिशत जो आरक्षण प्रदान है वह स्थानीय पंचायती राज संस्था में है। आगे बढ़ते हैं सत्ताईस नंबर की ओर। सत्ताईस नंबर में है कि भारत में बहुसंख्यक आबादी है सिख समुदाय की, मुस्लिम समुदाय की, हिंदू समुदाय की या ईसाई समुदाय की। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, हिंदू समुदाय की। आगे बढ़ते हैं अट्ठाईस नंबर की ओर। अट्ठाईस में है कि भारतीय संविधान के अनुसार भारतवर्ष को घोषित किया गया है हिंदू राज्य, धर्म सापेक्ष राज्य या बहुभाषी राज्य या धर्मनिरपेक्ष राज्य। तो भारत में संविधान के अनुसार भारतवर्ष को जो घोषित किया गया है वह धर्मनिरपेक्ष राज्य घोषित किया गया है। और जो भी प्यारे बच्चे जुड़े हुए हैं वीडियो को लाइव में देख रहे हैं वो लाइव सेक्शन में ज़रूर आंसर देते चलिए। और जो प्यारे बच्चे बाद में देखते हैं वीडियो अभी नहीं देख पाते हैं वो कमेंट में आंसर ज़रूर देते जाइए, जिससे आपको पता चलेगा कितना ऑब्जेक्टिव हम दे पाए हैं। और जो भी जुड़े हुए हैं वीडियो को एक बार अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर कीजिए। बिहार के हर एक स्टूडेंट के पास यह वीडियो ज़रूर पहुंचा दीजिए ताकि उनकी तैयारी ऑब्जेक्टिव का एकदम मजबूत से मजबूत हो सके। आगे बढ़ते हैं उनतीस नंबर में। उनतीस नंबर में है कि काले दस्ताने और बंधी हुई मुट्ठियों मुट्ठियाँ प्रतीक है। क्या चीज़ का प्रतीक थी? अश्वेत शक्ति की या फिर नीले लोगों की शक्ति की या श्वेत शक्ति की या सभी शक्तियों की? तो यह जो थी अश्वेत शक्ति का था। आगे बढ़ते हैं तीस नंबर में।
तीस नंबर में है, इनमें कौन व्यक्ति ऐसे हैं जिनका नाम दलितों के उत्थान से संबंधित नहीं है? ज्योतिबा फुले, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, पेरियर स्वामी रामास्वामी नायर या डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो जो दलितों के उत्थान से संबंधित नहीं है वह है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। आगे बढ़ते हैं इकतीस नंबर क्वेश्चन की ओर। इकतीस नंबर में सत्ता की साझेदारी का एक अंगूठी एवं सर्वोत्तम प्रणाली किस देश को विकसित की गई है? बेल्जियम में या फिर नेपाल में या श्रीलंका में या भारत में? तो सत्ता की साझेदारी में अंगूठी का सर्वोत्तम प्रणाली किस देश में विकसित की गई है? तो वह जो है बेल्जियम में विकसित की गई। कहाँ किया गया है? बेल्जियम में। आगे बढ़ते हैं तीस नंबर इकतीस बत्तीस नंबर की ओर। बत्तीस में निम्नलिखित देशों में से किस धार धार्मिक एवं राजनीतिक पहचान के आधार पर व्यापक रूप का विखंडन का परिणाम भुगतान पड़ा है? भारत का, नदरलैंड नदरलैंड का या युग युगोस्लाविया का या बेल्जियम का? तो उसका जो है युगोस्लाविया का हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं तैंतीस नंबर की ओर। तैंतीस नंबर में है सत्ता में साझेदारी का प्रमुख कारण इनमें से कौन नहीं है? तो वह है राष्ट्रीय एकता एवं अखंडता के लिए, या फिर हो जाएगा राष्ट्रीय एवं राजनीतिक राजनीतिक व्यवस्था में अस्वाभाविक के लिए, या फिर अधिक से अधिक लोगों को समूहों को सत्ता में जोड़ने के लिए, या सरकार का निर्धारित कार्य फूल करते के लिए। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला बढ़ते हैं चौंतीस नंबर की ओर। चौंतीस में है कि इनमें कौन सत्ता की साझेदारी का एक सही लाभ है? अस्थिरता एवं आंतरिक कलह की बढ़ोतरी, या मतभेदों की वृद्धि, या समुदाय के मध्य में टकराव में कमी, या निर्णय लेने में प्रक्रिया में अनावश्यक विलंब। तो इसका हो जाएगा समुदाय के मध्य में टकराव की कमी। पैंतीस नंबर की ओर देखिए, पैंतीस नंबर में है कि सत्ता की साझेदारी की अधिकाधिक आवश्यकता कहाँ पड़ती है? मतलब अधिक से अधिक आवश्यकता कहाँ पड़ती है? प्रत्येक लोकतांत्रिक राज्य में क्षेत्रीय जनसंख्या, क्षेत्रीय विभाजन छोटे छोटे राज्य में, या जाति, भाषा, क्षेत्र, संप्रदाय के आधार पर बटे हुए समाज को। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों? जाति एवं भाषा के क्षेत्रों में समुदाय के आधार पर बांटे गए हैं, उनके ज़्यादा जरूरत पड़ते हैं इनको।
छत्तीस नंबर में अमेरिका में चलाए गए नागरिक नागरिक अधिकार आंदोलन मुख्य उद्देश्य था नस्ल आधारित भेदभाव मिटाना, धर्म आधारित भेदभाव मिटाना, क्षेत्र आधारित भेदभाव निकालना, भाषा आधारित भेदभाव मिटाना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए? तो इसका था नस्ल आधारित भेदभाव मिटाना। सैंतीस नंबर में आइए, सैंतीस नंबर में है इनमें कौन सा कथन भारत के संदर्भ में सही है? भारत एक विविध समुदाय के देश हैं, या दूसरा में हो जाएगा भारत में धर्मनिरपेक्षता का सिद्धांत लागू है, या तीसरा में हो जाएगा भारत में धार्मिक सौंदर्य एवं भाईचारा का सिद्धांत तरजीह दी जाई है, या इनमें से सभी हो जाएगा। तो इनमें से सभी कथन क्या है, सही है। अड़तीस में आइए, अड़तीस में है कि इनमें कौन सा कथन सही है? सामाजिक विभाजन में अधिसंता में जन्म पर आधारित होता है, या फिर सामाजिक विभाजन अधिसंता पारिवारिक होता है, या सामाजिक विभाजन में अधिसंता आर्थिक होता है, या सामाजिक विभाजन अधिकांशता क्या होता है, राजनीतिक होता है। तो सामाजिक विभाजन में जो है अधिकांशता जो है जन्म पर आधारित होता है। क्या चीज़ पर आधारित होता है? जन्म पर। उनचालीस नंबर की ओर देखिए, उनचालीस में देखिए है कि सत्ता में साझेदारी का वास्तविक अर्थ होता है राज्य के नागरिकों द्वारा सरकारी स्तर पर निर्णय लेना, या फिर राज्य के नागरिकों द्वारा सरकारी स्तर पर निर्णय को लाग करना, या राज्य के आधार पर नागरिकों द्वारा सरकारी स्तर पर न्याय करना, या डी नंबर में है राज्य के नागरिकों द्वारा सरकारी स्तर पर निर्णय लेना तथा अथवा निर्णय निर्माण की प्रक्रिया को प्रतिभा करना। तो इसका जो हो जाएगा राइट आंसर बताइए आप लोग आंसर में जरूर दीजिए। तो इसका हो जाएगा राज्य के नागरिकों द्वारा स्तर निर्णय लेने की प्रक्रिया, डी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं चालीस नंबर की ओर। चालीस में है कि सत्ता में साझेदारी का संबंध, इनमें से कौन सा कथन सही है? सत्ता की साझेदारी में अस्थिरता एवं आपसी फूट को बढ़ावा मिलता है, या बी नंबर में सत्ता की साझेदारी में देश की एकता कमजोर होती है, या सत्ता की साझेदारी में विभिन्न समुदायों के बीच टकराव को कम करती है, या सत्ता की साझेदारी में निर्णय लेने की अनावश्यक विलंब होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सत्ता की साझेदारी विभिन्न समुदाय के बीच क्या करती है, टकराव पैदा करती है। आगे बढ़ते हैं इकतालीस नंबर की ओर।
इकतालीस में है, इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? उत्तरी आयरलैंड में वर्ग और धर्म के बीच गहरी समानता या नीदरलैंड के बीच वर्ग और धर्म के बीच गहरी खाई या उत्तरी आयरलैंड और नीदरलैंड में दोनों ईबीसी बहुत बहुत देश हैं, ई आई ईसाई बहुत देश हैं, या फिर डी में है आयरलैंड के कैथोलिक समुदाय आर्थिक रूप से काफ़ी संपन्न एवं खुशहाल है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं बयालीस नंबर की ओर। बयालीस नंबर में है लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में सत्ता की साझेदारी का सिद्धांत का पालन करते हुए किस बात पर विशेष बल दिया गया है? तो वह दिया गया है सत्ता की साझेदारी की अधि अधिकाधिक लोगों को शामिल करना पर, करने पर। चलिए आगे देखते हैं, राजनीतिक धर्म और वक्त को विराकल समस्या को रूप में खड़ी हो जाती है तो वह जो है धर्म एवं संप्रदाय के राष्ट्र के रूप में मान कर लिया जाता है। चालीस नंबर में आइए, चालीस एक चौवालीस नंबर में श्रीलंका में सत्ता की साझेदारी संबंधित कथनों में निम्नलिखित कौन सा सही है? तो वह श्रीलंकाई सरकारों में नीति द्वारा सिंहली भाषा में बहुसंख्या का वर्चस्व कायम रखने का क्या किया गया था? प्रयास किया गया था। पैंतालीस नंबर में देखिए, पैंतालीस नंबर में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो वह जो है केवल भारत और अमेरिका के जैसे देशों ही सामाजिक विभाजन दिख पड़ता है। छियालीस में है कि इनमें कौन सा कथन सही नहीं है? तो सामाजिक विभाजन में प्रत्येक कभी सृष्टि राष्ट्र में विरोधी कहा जाता है। ये सब थोड़ा लंबा लंबा ये सब क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आ सकता है प्यारे बच्चों, ये सब क्वेश्चन ऐसे ही सिर्फ है, इसलिए सिर्फ इसको देख लीजिए। इनमें से कौन सा कथन सही है? तो इनमें से कौन सा कथन सही है बताइए। तो यु, यु, युगोस्लाविया में जो है सामाजिक विभाजन का उदाहरण कभी नहीं देखने को मिलता है, यह कथन क्या है? सही। अड़तालीस नंबर में है किस इनमें से कौन सा कथन सही है? तो अड़तालीस का आंसर जो हो जाएगा वह हो जाएगा श्रीलंका में केवल सिंहली के लिए मांग करना तमिल समुदाय का पहचान उसके हितों के खिलाफ थी। उनचास में है कि इनमें से कौन सा कथन सही है? तो नेपाल की राजधानी काठमांडू के अलग प्रकार के गठित किया गया था। नेपाल नहीं, बी नंबर हो जाएगा। बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स के अलग प्रकार की सरकार को गठित किया गया था। ये सब थोड़ा लॉन्ग लॉन्ग क्वेश्चन है, ये सब एग्जाम में आपको देखने को नहीं मिलेगा।
तो ये देखिए ठीक बना दिया गया है क्वेश्चन, इसलिए आपको बता दिए कि इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है। तो इसका जो कथन सही है ना, लोकतंत्र में सामाजिक विभेदी के आधार पर देश को विखंडित करना और कारगर होता है। तो ये हो गया टोटल पचास ऑब्जेक्टिव आज लोग आप लोग का पहला चैप्टर का लोकतांत्रिक का पूरा। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक बने रहे हैं। तो जो भी प्यारे बच्चे लास्ट तक अभी हैं वो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए अपने दोस्तों मित्रों के पास। साथ ही साथ अपने साथ ही साथ जो प्यारे बच्चे न्यू हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और ये तो हो गया ऑब्जेक्टिव की बात, और सब्जेक्टिव जिस भी विद्यार्थी को चाहिए वो पचहत्तर इकतालीस नवासी तिरासी सत्तर इस नंबर पे अभी पंद्रह अगस्त के ऑफर पर एक सौ उनचास रुपया में पेड ग्रुप चलाया जा रहा है, व्हाट्सएप पेड ग्रुप। तो ये वाला आप लोग पेड करके इस नंबर पे इस नंबर पे पेड कीजिएगा। तो पेड करने के बाद आप लोग को ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। ग्रुप में ऐड करने के बाद आप लोग को सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव का दोनों का दिया जाता है, हैंड हैंड राइटिंग नोट्स दिया जाएगा और टाइपिंग दोनों वाला दिया जाएगा। तो जो भी प्यारे बच्चे ज्वाइन नहीं हैं ज्वाइन कर लीजिए, बहुत सारे बच्चे ज्वाइन हैं उसमें, तो आप भी ज्वाइन कीजिए। चलिए मिलते हैं कल के वीडियो में, तब तक आप लोग वीडियो को शेयर ज़रूर करते रहिए अपने दोस्तों मित्रों के पास। जो नए बच्चे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं कल की वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।